Hello and welcome students in my IGNOU solutions and आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं MPS 002 के Solved Assignment. MPS 002 जिसका नाम है अंतर्राष्ट्रीय संबंध सिद्धांत एवं समस्याएं, यानी International Relation Theory And Problems. तो इसके हम फ्री Solved Assignment आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। ये Solved Assignment आपके 20-21 के सेशन के लिए हैं, यानी जिन भी स्टूडेंट्स का एडमिशन जून 2020 से जुलाई 2020 के सेशन में हुआ है, इन सेशन वालों को जो असाइनमेंट बनाने हैं वो बनाने हैं 20-21 के। और अभी इस असाइनमेंट का जो सबमिशन डेट है वो मार्च 2021 है। इसके बाद हमारा अक्टूबर में आएगा, 2021 में सबमिशन होगा। तो चलिए हम अपने फ्री Solved Assignment की ओर चलते हैं। तो ये हम आ चुके हैं अपने Solved Assignment पे, अंतर्राष्ट्रीय संबंध सिद्धांत एवं समस्याएं। तो ये हमारा असाइनमेंट है। पहले हम इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं। किन्हीं 5 प्रश्नों के उत्तर लगभग 500 शब्दों में दीजिए। आपको 10 क्वेश्चंस दिए गए हैं, इनमें से टोटल आपको 5 ही करने हैं और इनका उत्तर आपको 500 शब्दों में देना है। और इस पूरे असाइनमेंट में आपको 2 भाग डिवाइडेड मिलेंगे और हर भाग में से आपको कम से कम 2 क्वेश्चन तो करने ही करना है। और हर एक क्वेश्चन का जो मार्क्स है वो 20 है, यानी कोई भी आप क्वेश्चन करते हो उसका अंक 20 ही मिलेगा आपको, राइट। तो चलिए हम शुरू करते हैं। ये हमारे कुछ क्वेश्चन हैं, पहले भाग, भाग 1 के क्वेश्चन हैं 5 और ये भाग 2 के क्वेश्चन हैं 5। तो चलिए हम पहले क्वेश्चन पे आ गए हैं अपने। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर यथार्थवादी सिद्धांत की मूल अवधारणाओं की पहचान कीजिए। व्याख्या कीजिए कि किस प्रकार अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का पारंपरिक यथार्थवादी दृष्टिकोण संरचनात्मक यथार्थवादी दृष्टिकोण से भिन्न है। तो ये आपको बताना है, आप इसका आंसर लिख सकते हैं। देन हमारा दूसरा क्वेश्चन आता है, तीसरी दुनिया में राज्य की प्रकृति और विशेषताओं का वर्णन करें। देन इसमें हमने चौथा क्वेश्चन जो है अटेम्प्ट किया हुआ है, नारीवाद शक्ति को कैसे परिभाषित करता है। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में नारीवाद के मूल विचारों की व्याख्या करें। तो आप इसका आंसर वीडियो को पॉज करके भी लिख सकते हैं।
तो यहाँ पे हमारा ये भाग फिनिश होता है। नेक्स्ट हमारा भाग आता है भाग दो, जिसका पहला है सिक्स्थ। इसका का हम करेंगे, जैसे वैश्वीकरण और वैश्विकता का मतलब बताइए। तो आपको इसमें वैश्वीकरण और वैश्विकता का मतलब बताना। देन उसके अलावा खा हमारा है लोकतांत्रिक शांति सिद्धांत, तो लोकतांत्रिक शांति सिद्धांत का आपको बताना है। देन इसका आठवां क्वेश्चन है, जिसका का है परमाणु निशस्त्रीकरण का सिद्धांत बताइए। परमाणु निशस्त्रीकरण तो बहुत ही ज़्यादा फेमस है। इसके अलावा खा है हमारा अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के अध्ययन के लिए मार्क्सवादी दृष्टिकोण बताना है आपको। तो मार्क्सवादी दृष्टिकोण आप बता सकते हैं कि मार्क्स ने किस तरीके से अपने व्यूज लिख दिए थे, मतलब दृष्टिकोण था। तो यहाँ तक हमारा ये आंसर ख़त्म होता है और इसी के साथ हमारा ये असाइनमेंट भी ख़त्म होता है। तो यहाँ पे अगर आपको IGNOU की हेल्प बुक चाहिए, पिछले दस साल के सॉल्यूशन चाहिए, जो प्रश्नोत्तर आए हैं एग्ज़ाम में उसके टेन इयर्स के सॉल्यूशन चाहिए, और या फिर एग्ज़ाम गाइड चाहिए। एग्ज़ाम गाइड में देखिए, इन एग्ज़ाम गाइड में इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, तो काफ़ी अच्छे से सिर्फ ये एग्ज़ाम के लिए, यानी अगर आप एग्ज़ाम के लास्ट टाइम में प्रिपरेशन कर रहे हैं तो एग्ज़ाम गाइड के ही माध्यम से आप पढ़ के अपना एग्ज़ाम को पास कर सकते हैं। तो इसको अगर आपको, अगर ये एग्ज़ाम गाइड को परचेज़ करना है तो आप इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं एंड बाकी डिटेल्स आपको व्हाट्सएप पे मिल जाएंगी। इसके अलावा अगर आपको डायरेक्ट सैनरिच की वेबसाइट से परचेजिंग करनी है तो आप इनकी वेबसाइट पर जाके भी विजिट कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। इसके अलावा हम टाइम टू टाइम कई सारे इम्पॉर्टेंट न्यूज़, IGNOU से रिलेटेड हेल्प्स अपनी वेबसाइट पर लाते रहते हैं। My IGNOU solutions dot com के हमारी वेबसाइट है, आप जाकर विजिट कीजिए। इसके अलावा आपको अगर ये PDF चाहिए तो आप हमें व्हाट्सअप कीजिए, व्हाट्सअप कॉन्टैक्ट भी हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो यहाँ तक के लिए ये वीडियो हमारा फिनिश होता है। आप इस वीडियो को अपने दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। And thank you for watching.